इस दुआरा विक्सित किया गया है जिसका भारत वर्च में क्लिनिकल ट्राइड किया गया है और वज़ोना आप इस दुद्वा को कोविट के लिए और इसका पूरे हिंदुस्तान में फ्री डिस्ट्विशन का इसेंटर्स पे किया जा रहा है तो आज इस वीडियो में बात करूँगा कि यह ड्रग क्या है यह ड्रग मैली आयरुवेदिक ड्रग है यह अईरुवेदिक फॉली हर्वल फॉर्मिलेशन इसके इंग्रिडिक इसमें चार हर्ब्स से मिला करके इस ड्रग को बनाए गया है इसको 1980 के आसपा Central Council of Research इन आयरुव की इसको दिया गया इसको डिया जा रहा है इस को डिया जा भॉर को लेकिन बाद में उसको किसे और डिजिजिस के लिए इसतंवाल किया रहा है जिसके अभी कोई डवा डवलब नहीं हुई है जिसको उसके लिए इसकी कोई डवा डवलब नहीं है तो ऐसे डीजिज को ऐसे डीजिज का symptom symptomatik treatment किया जाता है उसके symptoms को हिसाब से उस related drug को जो किसी और डीजिज के लिए तो इसक तरह की दबा को री-पर्पस का जाता है। तो i64 आओ कोविड के ड्रग नहीं है, बहुत थी लेकिन इसको री-पर्पस किया गया है कोविड-9 के यूंकि sudah क क्या इसके जो हिंज्त हैं, उस उन बैकि ये ठेस हैं के दौरान जो स्टडी होती है क्लिनिकल स्टडी से पहले जो स्टडी छोती हैं उन में in vitro इन इन् Literally और इनलिको ये तीन अहम स्टडी जो ही हम स्टडी है इन वी चयारणी कि सेल कल्चर पे टेस स्ट्रिक स्ट्री पे लैब में जो study की जाती है या in vivo animal study जो animals को देखर करके दवा देखते हैं उसको in vivo के इन silica study उस study कहा जाता है जिसमें computer software का कि इस्तमाल किया जाता है और इसमें जो binding affinity देखी जाती है fighter constituent की जो जिस हम drug का इस्तमाल कर रहे हैं जिस drug का किसी disease पर इस्तमाल करना चाहरा है उसकी binding affinity देखी ज है उसमें तो इसकी भी study देखी गई थी इन सिलिको इस्टी फोर की इस्टी फोर में जो चार इंग्रेंट्स है उसके constituents जो उसमें फाइटो इसमें उसमें 36 constituents में से 35 constituents ने बहुत ही ज्यादा बाइंडिंग एफिनिटी दिखाई थी COVID-19 के जरीए तो इसलिए इसको रिपर्पस किया गया और फिर यह जो इन सिलिको इस्टेडी की यह रिपोर्ट है जो इस पे पुब्लिश की ओरिजिनल आर्टिकल उसमें यह रिपोर्ट दी गई थी इन सिलिको इस्टेडी के अलावे क्लिनिकल इस्टेडी भी हुई है अलग-अलग सेंटर्स पे छे क्लिनिकल इस्टेडी की गई है हुई है उसमें इसका पॉजिटिव इफेक्ट देखा गया है क्रोना कोविट के लिए that's why it's it's repurposed for COVID-19 तो mild to moderate cases को यह दिया जा सकता है जिसमें initial symptoms आएं हो लेकिन इसको यह इसको जिसका test report RT PCR आगर positive आया है तो उसके साथ दिनों के अंदर अंदर में अगर वो लेकर आ रहे हैं अपने report तो उनको free distribute किया जा रहा है यह drug और इसका clinical trial जो हुआ था वह उसमें यह पाया गया है कि इसको अगर हम agent के तौर पे standard of cure जो है उसके agent के तौर पे इस drug को देत है और duration of clinical recovery को यह कम कर देता है जल्दी recover होता है patient इसका इसके dosage क्या है तो और symptomatic case वगर है तो उसमें दो दो टेबलेट BD देंगे leak on water के साथ 14 दिनों तक दो हगते के लिए और अगर symptom mild and moderate case है symptomatic cases है तो उसको TDS देंगे दो टेबलेट leak on water after one hour after meal 14 दिनों के लिए दो विक के लिए और maximum इसको 12 विक दे सकते हैं अगर ज़रत पड़ी तो 12 विक के बाद इसकी इसको नहीं दे सकते हैं उसकी safety 12 विक तक की ही study हुई है इसके side effects में आपको lose motion आएंगे लेकिन वो resolve हो जाता है कभी कभी किसी किसी को lose motion आ सकता है जो resolve होता है खुद बाखुद अगर कोई कोविड पैसेंट है पोजिटिव है उसको कउ मर्भीटी है ऐइपाइपटेंशन है डाइविटिक है तो वह भी i64 ले सकता है लेकिन उसको उसकी जो जो condition है एपाइपाइपाइपाइप्यूर्टिया इसकी जो ड्रग है उसको डिस कंटिनु नहीं करेगा वह अ नहीं है तो इसलिए एक लेक्टेटिव वोमेन और पिजन डेडिस को नहीं दे सकते हैं ये मार्केट में अवलेबल है ये ड्रग एक तो गवर्मेंट के जरीये कई सेंटर्स पे फ्री डिस्टुटिविशन किया रहा है लेकनि ये मार्केट में भी अवलेबल है आईर्वेटिक फ़ारमेसिज पे आप इसको इससे ले सकते हैं लेकिन ओवर दा काउंटर ड्रग नह नहीं ले सकते हैं आप शुक्रिया